हेलो दोस्तों, सबको जय श्री श्याम। आप लोग कैसे हैं? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज नवरात्रि का पहला दिन है, ये पहले नवरात्रि के दिन की वीडियो है। मंदिर की यहाँ चल रही है सफाई। यार सारी यूट्यूब फैमिली को हैप्पी नवरात्रि। पूरे नौ दिन माता रानी घर में विराजमान रहेगी, तो सारी यूट्यूब फैमिली के के घर में माता रानी विराजमान रहे। मेरे दिल से यही दुआ है आपकी माता रानी नवरात्रों में सबकी मनोकामना पूरी करे फ्रेंड। तो यहाँ देखिए मेरी मंदिर की चल रही है सफाई। बच्चे मेरे स्कूल जा चुके हैं टिफ़िन लेके, क्योंकि अगर मैं सुबह नहीं कर पाती और पूजा का काम बहुत सारा हो जाता है पहले नवरात्रि के दिन ही, क्योंकि मंदिर लगाना, नारियल की स्थापना करना बहुत सारे, तो मैंने सबसे पहले बच्चों को भेज दिया है स्कूल। उसके बाद ही मैं यहाँ मंदिर की सफाई वगैरह कर रही हूँ। मंदिर की सफाई करके अवरी बिछा दी है और नई अवरी बिछाई है मैंने। इसमें मेरे लड्डू गोपाल जी भी दोनों नहा के बैठे हुए हैं। अभी मंदिर में नहीं बिठाए हैं क्योंकि मंदिर इतना बड़ा नहीं है कि मंदिर में बैठाऊंगी, एक साइड में बिठाऊंगी। और यहाँ पे देखिए सारी तस्वीरें अच्छी तरह पोंछ पोंछ के लगा दी हैं, क्योंकि पहले न वैसे तो मैं पंद्रह दिन में या महीने में मंदिर की सफाई करती रहती हूँ, पर अब नवरात्रि का पहला दिन था। कल मुझे टाइम लगा नहीं मावस वाले दिन, नहीं तो मैं मावस की शाम को सफाई कर देती हूँ। और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा क्योंकि पूजा का काम, फिर बच्चों का रिजल्ट, वो कॉपी पे जिल्लत वगैरह चढ़ानी, तो टाइम नहीं लगा था। मैंने सोचा कल को ही कर लूँगी नहा धोकर। तो यहाँ देखिए मंदिर साफ़ हो गया है बिल्कुल। माता रानी को नई चुन्नी उड़ा रही हूँ, ये बिल्कुल नई है तो उन्हें उड़ा दी है, जो पुरानी वाली है वो, वो उतार दी है। तो यहाँ बिल्कुल मंदिर साफ़ हो गया है अच्छी तरह से, और दीवा बत्ती सब चीज़ बना लूँगी फटाफट से। तो नारियल की मैं कर रही हूँ स्थापना, आप लोग देख सकते हो कैसे करें। पहले ग्यारह रुपये मैंने लोटे में डाले हैं और उसके बाद डाले हैं, डाला है गंगा जल और सादा जल है। तो पांच बना रही हूँ सतिये या रोली से, रोली से पांच सतिये बनाकर इसके ऊपर रखेंगे एक प्लेट, उसमें डालेंगे जो। तो यही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ नवरात्रों का पहला दिन कैसे कैसे हम पूजा वगैरह करते हैं। तो पांच मैंने सतिये बना लिए हैं रोली से, उसके बाद डाल दिए हैं जो हमारे यहाँ ये जो ज़रूर डालते हैं। और आम की टहनी मंगाई हुई है, जो ये ग्यारह पत्तों की टहनी है, इसमें ग्यारह पता नहीं इक्कीस पत्ते मैंने गिने भी नहीं है, काफ़ी पत्ते थे तो पत्ते लगाकर और ये जो कि हलवा प्लेट रख दिया। अब इसके ऊपर नारियल की स्थापना कर दूंगी चुन्नी लपेट के। तो ये देख ही सकते हो आप लोग, अच्छी तरह से चुन्नी वगैरह लपेट के भी रखा हुआ है यहाँ पे, क्योंकि पहले दीवा बत्ती सब तैयार करके जब दीवा जलाना होगा, जब नारियल की स्थापना होगी। तो चलिए दिखाती हूँ आप लोगों को पूरा मंदिर मैंने किस तरह से लगाया है। तो ये देखिए मेरे दोनों लड्डू गोपाल जी गैया मैया बैठी है रेडी होकर। तो यहाँ देख सकते हो पान सुपारी सब चीज़ सामग्री वगैरह रखी है। तो दीवा बत्ती बिल्कुल रेडी है, प्रसाद पंचामृत का।
और ये देखिए नारियल की स्थापना भी कर दी है, दीवा, धूप बत्ती, कपूर, पतासे। और ये बीच में करसी रख दी क्योंकि नौ दिन तक अग्यारी होगी इसमें ही। तो इसमें ही अग्यारी होती है तो ये नौ दिन, आठ दिन तक यहीं रखा रहेगा। तो चलिए देख सकते हो आप लोग मेरा पूरा मंदिर ऐसा लगाया है। और ये पान सुपारी जो लौंग वगैरह ये पूरे दिन चढ़ेगी, ये रेता डाल दिया है मैंने इसमें, क्योंकि रेता डाल दे नहीं तो कागज़ जल जाएगा, नीचे से थोड़ा सा रेता डाल दिया है। तो यहाँ घी रखा हुआ है, यहाँ से पूजा की बिल्कुल तैयारी हो चुकी है। तो यहाँ देखिए हमारे पाट वगैरह सब हो चुके हैं और पूजा भी हो गई है। तो अब जोत उठानी है या नारियल के फाँक से ही जोत उठेगी महारानी की। तो मैंने पहले घी चढ़ा दिया, उसके बाद जोत उठा रही हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ नारियल के फाँक से ही जोत उठाएँगे और उसके बाद इसमें लौंग के जोड़े चढ़ाएँगे। सबके नाम ले लेके मैं सबका लौंग का जोड़ा चढ़ा दूँगी। यानी कि अभी तो बच्चे स्कूल चले गए हैं, हस्बैंड है बस, और अभी वे काम पे हैं तो इसलिए उनके नाम का भी लौंग का जोड़ा मैं ही चढ़ा दूँगी। हमारे यहाँ ऐसे ही आठ दिन तक अट्ठे होती है फ्रेंड, मैं नौ दिन कह रही हूँ, अट्ठे होती है हम लोगों के यहाँ, अट्ठे पूजती है। तो आठ दिन तक कंटिन्यू ऐसी ही पूजा चलती रहेगी हमारे यहाँ पे। तो ये देखिए लौंग के जोड़े चढ़ा दिए हैं मैंने, सबका नाम लेके अब सुपारी चढ़ा दूँगी। तो ये लौंग जो चटक के बाहर आ जाती है ना, इसलिए मैं हाथ रख के करी थी। अगर हमारे यहाँ लौंग चढ़ाते हुए अगर चटक जाती है तो यूँ कहते हैं पूजा स्वीकार कर ली है माँ ने। ये सुपारी रुख नहीं रही थी तो मैं इसे चिमटे से चढ़ा दी है और सारे पतासे भी चढ़ा दिए हैं। अभी आप पान चढ़ा दूँगी। तो हमारे यहाँ पूजा ऐसे ही होती है। अभी यहाँ आरती करने लगी हूँ। आप लोग देख सकते हो जोत माता रानी कितनी अच्छी तरह से हो रही है, आरती गाने लग रही हूँ माँ की। और आरती करके सारे घर में धूप वगैरह घुमा दूँगी, मेरी पूजा पूरी हो जाएगी। फिर प्रणाम करके भोग लगा के सबको प्रसाद वगैरह दे दूँगी, नीचे भी दूँगी। तो चलिए फटाफट से आरती कर लेते हैं। यही हमारे यहाँ ऐसी पूजा होती है, मैंने सोचा आप लोगों के साथ यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करती हूँ। और आप लोगों के यहाँ ऐसे ही पूजा होती है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना फ्रेंड। तो यहाँ देखिए आरती वगैरह हो गई है और काफ़ी लंबी आरती है तो मैंने सोचा सारी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए मेरी आरती हो चुकी है महारानी की। उसके बाद सारे घर में धूप वगैरह घुमा देंगे। और देखिए मेरी माता रानी कितनी अच्छी तरह से आई हुई है। और यहाँ देखिए, और गर्मी भी इतने होने लगी है फ्रेंड बहुत ज़्यादा। तो ये देखिए कपूर से कर रही हूँ मैं ये वाली ज्योति, और वैसे दिव्य मेरे मंदिर में जल रहे हैं। तो चलिए यहाँ पूरी आरती हो चुकी है, घी भी साथ के साथ चढ़ा देती हूँ। और ये ग्यारह इसमें सामग्री वगैरह भी चढ़ेगी। तो लड्डू गोपाल जी को और सारे मंदिर में धूप वगैरह दे देती हूँ। तो देखिए मेरा गर्मी में क्या बुरा हाल हो रहा है। अभी अभी मैं पूजा करके आई हूँ और बस ज़रा ज़रा सी चाय बनाने लग रही हूँ। अभी बाल वगैरह मेरे सब ऐसे ही है, पहले चाय पीऊँगी उसके बाद कुछ काम करूँगी, अपना हुलिया भी बाद में ही सुधारूँगी। तो चलिए सबसे पहले चाय बना लेते हैं, चाय पी लेते हैं।
और आज मैं आप लोगों के साथ व्रत में कुछ अच्छा सा बनाना शेयर करूँगी तो आप सबको यूट्यूब फैमिली को मैं कह रही हूँ ना हैप्पी नवरात्र। और आवाज़ मैंने पीछे से हटा दी है क्योंकि मैं भजन चल रहे हैं, इसलिए मैंने बैक आवाज़ हटा दी है पीछे। तो यहाँ देखिए मैं बिल्कुल रेडी हो चुकी हूँ। तो चलिए फटाफट से चलते हैं किचन में, आप लोगों को वहीं मिलते हैं क्योंकि नवरात्रे चल रहे हैं तो कुछ ना कुछ बनाना ज़रूरी है। और पूरे दिन के व्रत रहेंगे, मेरे नमक में बस एक ही बार लेती हूँ। तो चलिए किचन में चलते हैं और ना देरी करके आप लोगों से वहीं मिलते हैं। तो यहाँ देखिए ये देसी घी है, इसमें एक कटोरी चीनी ली हुई है, मखाने, बादाम और जीरा, अजवाइन और गोला भी कद्दूकस कर लिया है, थोड़ी सी गिरी है खरबूजे की और ये कटोरी गूंद है। तो चलिए कुछ मीठा बनाते हैं, यानी कि बर्फ़ी बनाते हैं। बर्फ़ी कह लो या पंजीरी कह लो। तो इसमें डाला है पहले एक चमचा देसी घी, आप लोग देख सकते हो देसी घी डाल सकते हो आप लोग, वरना तो और कुछ खाते हो तो उससे बना सकते हो। पर यहाँ देसी घी से इसलिए बना रही है, अच्छी भी लगती है और शुद्ध भी होता है देसी घी। तो यहाँ देखिए मैंने इसमें देसी घी डाल दिया तो उसके बाद बादाम बादाम है जो इन्हें अच्छी तरह से भून लिया जब तक ये चटक नहीं जाते हैं। और ये चटक जाएँगे तो इनकी पहचान है, यानी कि बादाम भून गए हैं। तो ये मैंने बादाम भून के निकाल लिए हैं सारे। यही रेसिपी शेयर कर रही हूँ मैं आज आप लोगों के साथ व्रत में। और थोड़ी सी छुआनी भी बनाऊँगी क्योंकि अभी थोड़ी सी ले लेंगे सब थोड़ी थोड़ी मैं भी और हस्बैंड भी। तो यहाँ देखिए बादाम भून के बाद मैंने गूंद भून लिया है अच्छी तरह से। गूंद की एक खासियत है, ये भुन जाता है ना बिल्कुल खील की तरह भुन के एक तरह हो जाता है। तो फटाफट से हमने गूंद भून दिया है। अब इसमें हम जीरा, अजवाइन, गिरी एक साथ डाल देंगे तीनों चीज़। अब ये तीनों चीज़ एक साथ भुन जाएँगी। तो ये पहले जीरा डाला है थोड़ा सा, थोड़ी सी गिरी डाली है, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा थोड़ा सा ही सामान है, यानी कि थोड़ा जो घर में है उसी से बना रही, कुछ अलग से नहीं मंगाया है मैंने। तो यहाँ देखिए ये बीज चटक करते हैं इसलिए प्लेट ढक दी, नहीं तो ये चटक चटक के सारे बाहर आ जाते। तो ये बीज भी अच्छी तरह से हमारे खरबूजे के भी भुन चुके हैं। और इसके बाद डाल देंगे इसमें हम थोड़ा सा ये निकालने के बाद गोला या मखाने भून लूँगी। पहले सारी चीज़ अच्छी तरह से हम घी में भून लेंगे। तो यहाँ पहले भूनूँगी मैं मखाने, क्यों मखाने लेंगे टाइम मंदी मंदी गैस में खूब अच्छी तरह से बनेंगे जब तक वो करारे नहीं हो जाते हैं। तो इसमें मैं मखाने डाल देती हूँ क्योंकि मखाने सारा घी ले लेंगे जितना भी इसमें घी बचा हुआ है। तो यहाँ देखिए मैंने इसमें मखाने डाल दिए हैं और मखाने हमारे खूब अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हैं। देखिए दिखाती हूँ आप लोगों को तोड़ के। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से फूट रहे हैं और ये अभी इन्हें निकाल लेंगे हम। थोड़ा सा देसी घी डाल के और हम इसमें भुनेंगे गोला, क्योंकि गोला भी भूनना हमें ज़रूरी है। हर चीज़ भून के बनाएँगे ना तो आप इसे कितने दिन तक भी रख सकते हो, ख़राब नहीं हो सकती ये पंजीरी। तो हमने इसमें देखिए थोड़ा सा देसी घी डाल दिया है। आप लोग ज़्यादा देसी घी डालना चाहते हो तो अच्छी बनेगी, थोड़ा थोड़ा सा घी से ही बना रही हूँ, ज़्यादा घी नहीं। तो अब इसे हम गोले को अच्छी तरह से इसमें भून लेते हैं, यानी कि कलर चेंज हो जाएगा इसका। और हमने इन सब चीज़ों को कम गैस पे ही भुनना है फ्रेंड, क्योंकि तेज़ गैस पे भुनेंगे नहीं तो जल जाएगा सारा सामान। और यहाँ देखिए गोला भी भुन चुका है। अब इसमें डाल लेंगे हम पानी।
दो कढ़ाई रखूँगी, छोटी बड़ी, और छोटी मैं बनाऊँगी छुआनी। तो यहाँ देख सकते हो मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है पूरा और इसे गर्म होने देते हैं अच्छी तरह से। और डाल दिया है देसी घी, देख सकते हो एक दो चम्मच मैंने इसमें देसी घी भी ऐड कर दिया है। इस पानी को अच्छी तरह से खद्दा आने देते हैं। इतने बादाम मखाने सबको कट, तो यहाँ देखिए मैंने बादाम और मखाने ये सब चीज़ अच्छी तरह से कट कर लिए हैं बारीक बारीक पीसों में। आप चाहें तो वो होता है ना जिसमें कूटते हैं सब मसाले वगैरह, उसमें भी कूट सकते हो या ग्राइंड कर सकते हो। मिक्सी मैंने हाथ से ही काट लिया है। इसमें देखिए थोड़ा सा खद्दा आ गया है पानी में खूब अच्छी तरह। इसमें एक कटोरी मैंने ये चीनी डाल दी है जो आप लोगों को दिखाई थी। और यहाँ छोटी कढ़ाई में भी खद्दा आ गया, इसमें भी चीनी डाल देती हूँ थोड़ी सी, क्योंकि ये अभी खाएंगे सब लोग गरम गरम, तो इसीलिए इसमें भी अलग थोड़े से चीनी डाल के पका लिया है। और इधर बड़ी कढ़ाई रखी हुई है, इसमें मैं पंजीरी जमाऊंगी, उसकी मैं छुआनी बनाऊंगी जो भी हम साथ के साथ लेंगे। तो यहाँ देखिए छोटी कढ़ाई में मैं पहले थोड़ा सा सामान डाल देती हूँ क्योंकि ये पक जाएगी और बस खद्दा लग के ले लेंगे। तो ये देखिए थोड़ा सा सामान हमने इसमें डाल दिया है, इसमें खद्दा के हमारी छुआनी रेडी हो जाएगी। ये बहुत अच्छी लगती है, आप लोग ट्राई ज़रूर करना इसे, बहुत अच्छी, मेरे घर में सबको पसंद है ये। हमारे यहाँ छुआनी ही बोली जाती है, आप लोगों को मुझे कमेंट में ज़रूर बताना आप लोगों के यहाँ क्या बोला जाता है। तो रेडी है हमारी छुआनी, गर्मा गर्म कटोरियों में करते हैं, सबको देते हैं, थोड़ी थोड़ी सी ले लेंगे सब। तो छुआनी बिल्कुल रेडी है, ठंडी होने देते हैं इसे, गैस बंद कर देते हैं हम। तो यहाँ देखिए हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी है, जैसी तार की मुझे चाहिए। और मैं इधर हमारी छुआनी भी ठंडी है, पंजीरी का सामान रखा हुआ है सारा। तो आप देख सकते हो इसमें मैं गैस बंद कर दूंगी पहले और जब सामान डालूंगी, क्योंकि अगर गैस नहीं बंद करूंगी ना तो ये बिल्कुल टाइट सी हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने इसमें सामान डालकर और इसे अच्छी तरह से चलाना है। बिल्कुल अच्छी तरह चाशनी बन गई थी। अब इसे चलाने के बाद हम देखिए ट्रे में ट्रांसफ़र कर देंगे, जिसमें हमने ग्रीस करके यानी कि घी लगा के पहले से रखा हुआ है। और इसे फैला देंगे अच्छी तरह से जमने के लिए, यानी कि दो तीन घंटे तक इसे ठंडी होने देंगे, क्योंकि काफ़ी गर्म है अभी ये। तो ये ठंडी हो जाएगी जब मैं आप लोगों को पंजीरी जम जाएगी जब दिखाऊंगी। तो फ्रेंड मेरी ये वीडियो अगर रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो फ्रेंड मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। और जो न्यू हो मेरे चैनल पे ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी कोई नई वीडियो नई रेसिपी लाऊं नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुँचे। तो फ्रेंड यहाँ देखिए पंजीरी जम गई है, ठंडी हो गई थी, हस्बैंड ने कट कर दी थी, मैंने डब्बे में करके रख दी है। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। अपनी फैमिली का सबका ध्यान रखिए।